Hello everyone, welcome back to StudyIQ Judiciary. This is me Vasudev Monga. मैं आपको काफी टाइम से ये बोलता आ रहा हूं कि section 313 of the CrPC, Criminal Procedure Code का section 313 of the CrPC is very important. अगर हम पिछले एक दो साल के केसेस देखें सुप्रीम कोर्ट में तो 313 के रिगार्डिंग बहुत सारी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स भी आई हैं और ये लैंडमार्क जजमेंट्स भी एक दो आई हैं कि जो एक्चुअली में जो 313 CrPC है उसको यहाँ पे जुडिशियल मैजिस्ट्रेट्स फॉलो भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे, because it talks about the personal examination of the accused. तो आज हम इस जजमेंट में, आज के लेक्चर में we will cover the 10 important principles of section 313 of the CrPC. जितने भी आपके Mains के एग्जाम आगे आने वाले, चाहे ये video आप कभी भी देख रहे हो, सबके लिए video इंपॉर्टेंट रहेगी, चाहे आज देख रहे हो, चाहे आप 5 साल बाद ये video को सुन रहे हो, it will be an important video for you if you are a judicial, judicial aspirant, right. तो आज हम यहाँ पे देखेंगे सेक्शन को, एक एक सेक्शन को अच्छे से तोड़ के पढ़ेंगे कि सेक्शन बताना क्या चाहते हैं, और उसके बाद इसके 10 प्रिंसिपल्स को देखेंगे जो आप यहाँ पे डायरेक्टली एग्जाम में उसी में से क्वेश्चन आएगा और वही आपको लिखना होगा, right. See section number 313 of the Criminal Procedure Code, power to examine the accused. Power to examine the accused, यानी कि यहां पे accused का examination करना है। किसकी पावर है? कोर्ट की ये पावर है कि को accused का यहां पे examination करना है, which is personal examination. इसको यहां पे बोलते हैं personal examination of accused by the court. Basic purpose पता क्या होगा इसका, कि यहां पे कोर्ट डायरेक्टली जाके accused से पूछेगा कि आपके खिलाफ ये ये एविडेंसेस प्रूफ हो चुके हैं, ये ये बातें आपके खिलाफ चल रही हैं और इनके कॉन्सिक्वेंसेस ये हो सकते हैं। तो आप यहां पे एक्सप्लेन कर सकते हो जाके कि भाई साहब यहां पे जो स्टोरी थी वो इस तरह से नहीं थी, जो यहां पे एविडेंसेस आपके आए हैं उसके पीछे क्या एविडेंस थे, मैं उस स्टेज पे था, जो आप लोग बोल रहे हो कि मर्डर मैंने की है क्योंकि मैं उस प्लेस में था, बट नहीं, एक्चुअली मैं उस प्लेस में था, बट मैं क्यों था उसका रीजन नहीं है। यानी कि accused अपनी पर्सनल यहां पे बातें बता सकते हैं, यहां पे जो प्रोसिक्यूशन के एविडेंसेस हैं उनको वीक करने के लिए। समझ आई यहां तक बात? Personal examination of the accused by the court in every inquiry और trial for the purpose of enabling the accused personally to explain, कि आप पर्सनली इसको एक्सप्लेन कर दो कोर्ट को, any circumstances appearing in the evidence against him, the court क्या करेगी अब कोर्ट, यहां पे कोर्ट अब दो बार यहां पे personal examination कर सकता है। एक तो यहां पे कोर्ट की मैंडेटरी ड्यूटी है, जो यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बार, बहुत बार बोल चुके हैं कि जुडिशियल मैजिस्ट्रेट्स इस प्रोविजन को नेग्लेक्ट नहीं करेंगे because it is the duty of the magistrates. एक तो यहां पे प्रोविजन है मे, कि यहाँ पे डिस्क्रिशन है मैजिस्ट्रेट्स की कि वो यहाँ पे किसी भी स्टेज पे, चाहे वो प्रोसिक्यूशन के एविडेंसेस चल रहे हैं उसी स्टेज पे यहाँ पे accused को बुला के उसका examination कर ले जाए, चाहे जब accused के एविडेंसेस चल रहे हैं तब जाके उसके यहाँ पे examination किया जाए कि बताइए आप यहाँ पे कुछ बताना चाहते हो। बट दूसरा प्रोविजन यहाँ पे है, shall after the completion of the prosecution evidences, shall after the witnesses for the prosecution have been examined and before he is called for his defense. यानी कि अगर हम बात करें, अगर ये ट्रायल है, अगर ये ट्रायल है तो मान लीजिए यहाँ पे पहले आएँगे आपके प्रोसिक्यूशन एविडेंसेस, प्रोसिक्यूशन एविडेंस यानी कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर या विक्टिम जितने भी लोग हैं यहाँ पे वो अपने विटनेसेस को बुलाएँगे, बताएँगे कुछ स्टेटमेंट्स की यहाँ पे accused ने ये ये किया, उन्होंने ये सब कुछ देखा, रिपोर्ट में ये मिला, राइट। तो वो तो हो गया आपके प्रोसिक्यूशन एविडेंसेस। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे डिफेंस एविडेंस आएँगे। अब यहाँ पे ड्यूटी है कोर्ट की, यहाँ पे ड्यूटी है, क्या लिखा है ये वर्ड दोबारा रीड करो, shall under section 313 clause 1 clause B of the CrPC talks कि at this stage prosecution evidence के बाद डिफेंस एविडेंस से पहले it is the duty of the court to personally examine the accused to know that आप यहाँ पे क्या बताना चाहते हो, आपके खिलाफ ये ये एविडेंसेस हैं, इन एविडेंसेस के साथ आपको ये सजा हो सकती है। तो या आप वहाँ पे जाके कोर्ट accused को बोलेंगे कि आप यहाँ पे कुछ बताना चाहते हो, accused उसकी आपको कोई पर्सनली एक्सप्लेनेशन दे सकता है। ये यहाँ पे ड्यूटी है। यानी कि जो section 313 ऑफ द CrPC है ये किसके फेवर में है, ये accused के फेवर में है कि अगर ड्यूरिंग द ट्रायल कुछ ऐसा नहीं पता लगा तो कोर्ट खुद उसके पास जाके जा सकता है, इंफॉर्मेशन ले सकता है। ये तो बात रही शेल की। और जो दूसरे यहाँ पे प्रोविजन है मे एट एनी स्टेज, यानी कि पूरे टाइम पे कभी भी जितना भी जब टाइम ट्रायल चल रहा है, अगर कोर्ट को लगता है कि भाई साहब यहाँ पे मुझे कुछ प्रॉपर न्यूज नहीं पता लग रही, कोई एक्सप्लेनेशन मुझे चाहिए, accused को यहाँ पे कुछ ज्यादा पता होगा, कुछ ऐसा प्रूफ हो गया accused के रिगार्डिंग को मैजिस्ट्रेट को लग रहा है कि नहीं इसके पीछे कुछ और भी स्टोरी होगी, तो जहाँ पे कभी भी मैजिस्ट्रेट उसका personal examination कर सकता है। One thing, personal examination of the accused at two stages. What? One is after the prosecution evidence stage, which is mandatory for the conduct to do, and one is at any stage, वहाँ पे मैजिस्ट्रेट की डिस्क्रिशन होगी। Section 313 clause 1 of the CrPC ये बोलता है। अब अगर हम बात करें section 313 क्लॉज 2 की, कि जब यहाँ पे ये personal examination होगा तो ट्रायल में हम क्या देखते हैं, हर जो भी यहाँ पे विटनेस है, चाहे accused है चाहे विक्टिम है, जब भी कोई स्टेटमेंट देते हैं पहले उनको ओथ देते हैं, ओथ देते हैं ना कि आप जो भी बोलोगे सच बोलोगे, but in this case personal examination में कोई भी यहाँ पे ओथ नहीं दी जाएगी, क्योंकि अगर ओथ दी दी गई ना तो यहाँ पे accused के माइंड में एक फियर क्रिएट हो जाएगा कि उसको सच ही बोलना पड़ेगा, वो अपने आप को यहाँ पे प्रिवेंट नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट मेंस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या Section 313 CrPC में जब personal examination होता है तो यहाँ पे ओथ दी जाती है या नहीं? No, no oath shall be administered to the accused when he is examined under subsection 1. And also अगर जब ये personal examination होगा, अगर accused ने कुछ झूठ बोल दिया या फिर accused मना कर दे कि यहाँ पे मैं कोई आंसर देना ही नहीं चाहता, मैजिस्ट्रेट को मना कर दे कि नहीं मुझे आपके किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं देना personal examination में, तो accused को उस, उसके रिगार्डिंग कि जस्ट because उसने आंसर नहीं किया कोई भी उसको पनिशमेंट उसके रिगार्डिंग नहीं हो सकती। It is his right, it is fundamental right to remain silent. वो यहाँ पे personal examination में चाहे मैजिस्ट्रेट को कुछ बताए चाहे ना बताए। The accused shall not render himself liable to punishment by refusing to answer any such questions or by giving false answers to them, right? Now let us talk about section 313 clause 4 of the CrPC. Very important provision, very very important provision कि ये जो यहाँ पे personal examination में कुछ भी उसने बताया उसकी एविडेंशियरी वैल्यू क्या होगी। अगर, अगर मैं यहाँ पे accused हूं, प्रोसिक्यूशन एविडेंसेस कंप्लीट हो चुके हैं, अब कोर्ट की यहाँ पे ड्यूटी बनती है कि मेरा वहां पे personal examination वो करें। अब मैंने जाके कोर्ट को कुछ ऐसा वैसा बता दिया कि नहीं, इस स्टोरी की बैक, बैक स्टोरी क्या है, कि जो यहाँ पे स्टोरी कोर्ट में चल रही है उससे पीछे वाली जो मेन स्टोरी है मैं आपको बताता हूं, तो वो कितनी रेलिवेंट होगी, क्या यहाँ पे वो एविडेंस की तरह क्या मुझे बचा सकती है? अगर वो यहाँ पे मान ली जाए कि मैंने कोई स्टोरी फैब्रिकेट कर दी तो it means what, अगर एविडेंशियरी वैल्यू इतनी ही स्ट्रांग होगी तब तो मैं तभी की तभी यहाँ पे इनोसेंट प्रूफ हो गया। That means it is not an substantial evidence, but that statement will be taken into consideration. Wordings देखना यहाँ पे आप Section 313 clause 4 में क्या लिखा हुआ है, the answers given by the accused may be taken into consideration in such inquiry or trial. Consideration मतलब कि अगर यहां पे ये पूरा ट्रायल है, इतने सारे एविडेंसेस दिए गए हुए हैं और उसी एविडेंसेस में एक ये मिसिंग लिंक की तरह हेल्प कर सकता है। It, it can be taken into just a consideration कि इसको भी, इस फैक्ट को भी कंसीडर कर लो, but that does not mean कि जस्ट because ये आपने कुछ स्टोरी बता दी, कुछ भी बता दिया, that statement will not have an high evidentiary value. और ये किसमें है, जिस केस की हम ऑलरेडी बात कर रहे हैं। अगर मर्डर का केस चल रहा है तो मैंने मर्डर के रिगार्डिंग जब मेरा personal examination हुआ तो जो मैंने कोई भी स्टेटमेंट दी कोई भी अगर मैंने स्टेटमेंट दी तो वो यहाँ पे statement it will only be taken into consideration. एक एग्जांपल देता हूं, पहली पू-, पहले पूरी बात सुनो। तो मर्डर के केस में तो it will only be taken into consideration, but अगर किसी और केस की बात करें जो यहाँ पे केस चल ही नहीं रहा, in that case and put in evidence for, for or against him in any other inquiry or trial for any other offense. Example सुनो अब क्या, मेरे ऊपर चार्ज लग गया यहाँ पे मर्डर का कि मैंने मिस्टर ए का मर्डर किया है, मुझे यहाँ पे मिस्टर ए के घर में पाया गया जब मिस्टर ए की डेड बॉडी मिली, राइट। जब यहाँ पे प्रोसिक्यूशन ने एविडेंसेस दिए कि जब हम पुलिस वहां पे गई तो ये जो इंसान था यहाँ पे इसके घर में छुपा हुआ था और इसके पास एक गन भी थी, तो यहाँ पे पूरी प्रोबेबिलिटी है कि इसी ने मर्डर किया है। एविडेंसेस आ गए। अब मेरा होगा यहाँ पे personal examination. Personal examination में मैंने जाके कोर्ट को बता दिया कि देखिए मैं यहाँ पे हूं एक चोर, मैंने उसका मर्डर नहीं किया, मुझे कुछ भी नहीं पता था कि उसकी ऑलरेडी डेथ हो चुकी है, उसकी डेड बॉडी घर में है, मैं तो वहां से गुजर रहा था, मुझे गेट दिखा खुला, रात को गेट खुला हुआ, मैं अंदर चला गया कि भाई बढ़िया चोरी करने का मौका है, जाओ अंदर पैसे वैसे लेकर आओ। मैं जब अंदर गया तो मैंने उसकी डेड बॉडी देखी। मैं चोरी करने गया था तो मैंने देखा कि भाई बंदा तो मरा हुआ है, अब मैं जाके चोरी आराम से कर सकता हूं। मैंने पैसे वैसे उठाए, मैं जैसे ही निकलने लगा पुलिस आ गई तो मैं छुप गया। अब इनको ये लग रहा है कि मैंने मर्डर किया है, बट एक्चुअली मैं वहां पे था क्यों, मैं वहां पे चोरी करने गया था। अब ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट यहां पे it will be taken into consideration, यानी कि ये एविडेंस नहीं माना जाएगा मर्डर के केस में, जिसके, जिस केस में मेरे ऊपर ऑलरेडी चार्ज लगा हुआ है, कंसीडर किया जाएगा। बट अगर यहीं पे अब मेरे ऊपर थेफ्ट का चार्ज लग जाए कि इस बंदे ने चोरी भी की है, so in that case it will be taken as an evidence, यानी कि डायरेक्टली मुझे सजा हो जाएगी कि इस बंदे ने एक्सेप्ट किया कि वो चोरी करने गया था। बट यहां पे जो स्टेटमेंट मैंने बताई है मर्डर केस में, only will be taken into the consideration. I hope आपको यहां पे पूरा का पूरा ये कंसेप्ट समझ आ गया होगा। एंड नाउ ये जो section 313 क्लॉज 5 है, ये लेटर ऑन अमेंडमेंट के बाद ऐड किया गया था, और ऐड इसलिए किया गया था कि यहां पे स्पीडी ट्रायल हो जाए, स्पीडी ट्रायल हो जाए कि जो ये examination करना है ना, examination करने में यहाँ पे मैजिस्ट्रेट को ये लगता था कि भाई टाइम वेस्ट होता है, क्योंकि accused कुछ बताता नहीं है या स्टोरी को फैब्रिकेट करते हैं। That is why यहाँ पे ये प्रोविजन आया था कि प्रोसिक्यूशन या डिफेंडेंट यहाँ पे जो सारे वकील मिलके एक क्वेश्चन तैयार कर लेंगे और उसकी वो डायरेक्टली accused को दे दो, वहां पे आंसर कर देगा। यहाँ पे रिटन, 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 रिटन examination हो जाएगा, ओरल examination की जरूरत नहीं होगी। बट रीड करिए इसको यहाँ पे, the court may take the help of the prosecutor and the defence counsel in preparing relevant questions which are to be put to accused and the court may permit filing of the written statement by the accused as sufficient compliance of this section. यानी कि जहां पे ये ओरल examination होना है, जहां पे Section 313 बोला कि ओरल examination हो रहा है, वहीं पे section 313 clause 5 which was added later on by the amendment, वो क्या बोल रहा है कि यहाँ पे आप रिटन examination भी कर सकते हो टाइम को बचाने के लिए for the speedy trial, right. Let us now see कि ये जो अब हम 10 प्रिंसिपल्स करने वाले हैं, 10 well settled principles on section 313 of the CrPC, वो इन चारों केसेस में से हैं। एक बार इनका नाम देख लीजिए, पीपीटी तो आपको मिली जाएगी। State of UP versus Lakhmi, which talks about the value of the statement under section 313. Value of statement आपको पता लग चुकी है, उसी ट्रायल में क्या कंसीडर, कंसीडर किया जाएगा, और अगर कोई और ट्रायल हो जाएगा तो उसमें वो एविडेंस की तरह माना जाएगा। डायरेक्ट बात, केस का नाम चाहे याद ना रहे। Second is Satnam Naskar versus State of West Bengal, which talks about the object of section 313 CrPC. और ऑब्जेक्ट क्या है? To personally examine the accused, to know the truth behind the truth. कि यहाँ पे, यहाँ पे आ, उसके बैलेंस करने के लिए, accused के rights को बैलेंस करने के लिए कोर्ट जाएगा उससे यहाँ पे उसका examination करने की, बताओ आप कुछ यहाँ पे कुछ और बताना चाहते हो तो। Then Reena Hazarika versus State of Assam, rationale behind the requirement to comply with section 300 CrPC, and Parminder Kaur versus State of Punjab, M Abbas versus State of Kerala, importance of section 313 CrPC. ये चारों केसेस हैं जिसके रिगार्डिंग अब हम ये दस दस प्रिंसिपल कवर करने वाले हैं, right. See, first of all, see the provisions deal with the power to examine the accused. You already know the trial court is vested with the power to put questions to the accused at any stage of the trial to enable them to explain the to explain any circumstances appearing in evidence against him at any stage. वो यहाँ पे डिस्क्रिशन है ट्रायल कोर्ट की, बट अगर हम वहीं पे बात करें, ड्यूटी भी है कोर्ट की after the prosecution evidence stage. And as per section 313 clause CrPC, the answer given by the accused may be taken into consideration in trial and put in evidence for or against in any other trial for any other offense. यानी कि वही एग्जांपल आप मान लीजिए, मर्डर वाले केस में तो ये लिया जाएगा कंसीडरेशन के लिए, और जो यहाँ पे ट्रायल नहीं चल रहा, थेफ्ट का जो केस आपके ऊपर चलेगा उसके बाद उसमें ये आपकी स्टेटमेंट को एविडेंस की तरह यूज किया जाएगा, right. And then in 2009 section 313 clause 5, clause 5 यहां पे ऐड किया गया था, which talks that section 313 CrPC was inserted, which contemplates that the court takes help that the court takes help of the prosecutor and the defense counsel in preparing the relevant questions that are to be asked to the accused and may also permit filing of the written statement by the accused denoting the sufficient compliance with the provision of the section 313. यानी कि क्यों the intention behind the amendment was to ensure fair but the speedy trials. अब जो 10 principles हैं उसको देख लीजिए क्या क्या है।
पांच छह तो आपको ऑलरेडी समझ आ ही चुके हैं जो मैंने आपको पूरा लॉ समझाया। एक बार यहाँ पे देखिए आराम से 10 प्रिंसिपल्स, यही आपने एग्जाम में लिखने हैं, जो केसेस रेफर किए हैं यही आपको केस रेफर करने हैं, और section 313 CrPC में आपको क्वेश्चन मिल ही जाएगा। See principle 1, section 313 of CrPC sub clause 1 clause B is a valuable safeguard in the trial process for the accused to establish his innocence. It is a safeguard for the accused. Safeguard for accused, यानी कि यहां पे accused का जब examination होगा तो अपनी इनोसेंसी को एस्टेब्लिश करने के लिए एक सेफगार्ड है section 313 clause 1 clause B. 1, section 313 which is intended to ensure direct dialogue between the court and the accused. Direct यहां पे डायलॉग है कोर्ट और accused के बीच में, और यहां पे कोर्ट की तो मैंडेटरी ड्यूटी भी है कि उसका examination करे, तो वो accused डायरेक्टली अपनी कहानी कोर्ट को बता सकता है, and it cast a mandatory duty on the court to question the to question the accused generally on the case for the purpose of enabling him to personally explain any circumstances appearing in the evidences against him. ये जो मैंने आपको स्टोरी बताई कि मेरे ऊपर मर्डर का चार्ज लग गया, बट एक्चुअली वहां पे मैं थेफ्ट करने आया था, तो ये जो एविडेंसेस मेरे अगेंस्ट मिले थे उसके रिगार्डिंग मेरी क्या स्टोरी है वो जाके मैं डायरेक्टली कोर्ट को बता सकता हूं डायरेक्ट डायलॉग में। When questioned, the accused may not his and may not admit his involvement. जब कोर्ट उसका examination करेगा और वहां पे जाके बोल दे कि नहीं मैं वहां पे थी, था ही नहीं ऑफेंस में, या फिर वो चुप कर जाए बस कुछ भी नहीं बताना, तो that is the right of the accused, right of the accused to remain silent. और ओथ तो उसको दी नहीं जाएगी, कोई ओथ नहीं दी जाएगी as per section 313 clause 2 of the CrPC, क्योंकि अगर ओथ ही दे दी गई, ओथ देने का मतलब है कि अगर आप झूठ बोल रहे हो तो आप यहाँ पे आपको फॉल्स एविडेंस के लिए भी सजा मिल सकती है, बट ओथ इस केस में दी नहीं जाएगी, राइट। अगर यहाँ पे कोर्ट accused चाहता है कि भाई उसको एडमिट करना है नहीं करना, वो कुछ भी कर सकता है, accused may even admit, admit भी कर सकता है, और इवन और on incriminating circumstances adduced against him to adopt legally recognized defences. An accused can make a statement without fear of being cross-examined by the prosecution. Very important point. Normally भी तो जब डिफेंस अपने एविडेंसेस देता है या जो प्रोसिक्यूशन उसको एग्जाम, आ, मान लीजिए डिफेंस विटनेस आया, डिफेंस विटनेस आया, examination चीफ हुआ, तो प्रोसिक्यूशन विटनेस, प्रोसिक्यूशन क्या करेगा, प्रोसिक्यूशन जो एडवोकेट होगा वो क्या करेगा, क्रॉस examination करेगा उसका। यहां पे जब personal examination by the, by the court होगा तो कोई भी क्रॉस examination नहीं होगा। तो यहां पे जो स्टेटमेंट वो देगा, यहां पे without the fear of being cross examined वो यहां पे स्टेटमेंट को दे सकते हैं।
The explanation that an accused may furnish cannot be considered in isolation. जो यहाँ पे वो एक्सप्लेनेशन देंगे वो इंडिविजुअली नहीं देखी जाएगी कि वो इंडिविजुअली क्या कर रहे हैं, बट कि जो पूरा केस है पूरे केस को कंसीडर किया जाएगा और उनका जो एविडेंस है उसको वहाँ पे कंसीडर किया जाएगा। उनकी जो स्टेटमेंट है, accused की जो स्टेटमेंट उसको वहाँ पे कंसीडर किया जाएगा, आइसोलेटेडली अलग से उसको रीड नहीं किया जाएगा। The explanation that an accused may furnish cannot be considered in isolation but has to be considered in conjunction with the evidence adduced by the prosecution, and therefore no conviction can be premised solely on the basis of section 313 of the CrPC. Right? अब ऑलरेडी नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि यहाँ पे जब ओथ ही नहीं है, जब यहाँ पे ओथ ही नहीं है, it means do not constitute evidence under section 3 of the Indian Evidence Act. Section 3 of the Indian Evidence Act क्या बात करता है? एविडेंस की, कि यहाँ पे एविडेंस क्या होगा, oral evidence, documentary evidence. But वो सब स्टेटमेंट्स जो यहाँ पे ओथ पे नहीं दी जाती वो तो एविडेंस होती ही नहीं है। बट अगर हम बात करें Section 313 की, जो स्टेटमेंट दी जाएगी it will be taken into consideration in that particular trial and it will be used as an evidence for some other trial. Clear हुई बात? Moving ahead to the next point, statement of the accused cannot be dissected to rely on the inculpatory part and ignore the exculpatory part. क्या बात कि ये स्टेटमेंट दी है, इतनी बड़ी स्टेटमेंट दी है और वो बोलता है कि यहाँ पे मैं उसके घर गया था, मैंने वहाँ से चाकू देखा था, मैंने चाकू उठाया था, ये क्या कुछ हो गया, इंकल्पेटरी पार्ट, एडमिट कर रहा है यहाँ पे जहाँ पे वो गिल्ट। बट जितनी मान लो यहाँ पे स्टेटमेंट है एक्सकल्पेटरी, जहाँ पे वो ये बता रहा है कि भाई मैंने डेड बॉडी देखी थी, मैंने खुद नहीं उसको मारा, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हो और सिर्फ इसको ले लो, दैट इज नॉट पॉसिबल। जितनी पूरी स्टेटमेंट होगी पूरी की पूरी ही आपको यहाँ पे कंसीडर करनी पड़ेगी, आप जस्ट उसका इंकल्पेटरी पार्ट को कंसीडर नहीं करोगे, राइट। इट मींस इनोसेंसी भी तो इससे एस्टेब्लिश हो सकती है। Basically this section is for the for the benefit of accused, कि वो डायरेक्ट डायलॉग कर रहा है कोर्ट के साथ। Moving on to the next point, if the accused takes a defense and proffers any alternative version or events or interpretation, the court has to take care, has to carefully analyze and consider statements. And the next point, any failure to consider the accused explanation of the incriminating circumstances in a given case may vitiate the trial or endanger the conviction. अगर आप यहाँ पे personal examination नहीं कर रहे हो, मैजिस्ट्रेट अगर इस प्रोविजन को अगर निग्लेक्ट कर रहे हैं देन यहाँ पे ट्रायल ही विशिएट हो सकता है। पूरे ट्रायल को यहाँ पे मैजिस्ट्रेट आज कोर्ट ऊपर हायर कोर्ट्स उसको निग्लेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे ट्रायल ही सही नहीं हुआ और कन्विक्शन भी सेट असाइड हो सकती है। It is mandatory for the courts, judicial magistrates, any court कि यहाँ पे जो after the prosecution evidence personal examination होना जरूरी है। And at any stage of the given proceedings तब भी यहाँ पे कोर्ट कभी भी examination कर सकते हैं। आई होप आपको पूरा लॉ समझ आ गया होगा section 313 ऑफ CrPC का। इन केस कोई डाउट हो you can contact me on Telegram और Instagram. I will be there to clear clear your doubts. And now I should tell you here कि StudyIQ Judiciary आपके लिए यहाँ पे दो तरह के कोर्सेज लेके आते हैं। वन इज our judiciary महापैक, जहां पे हम 16 स्टेट्स का पूरा पूरा सिलेबस आपको कवर करवाते हैं। आपको major laws, minor laws, current affairs, everything will be provided, GK, major minor local laws, और ये आप यहाँ पे 14,999 में ही ले सकते हो by applying the discount code DEV Dev. आपको ये कोड यूज करना है देव और इस कोर्स को आप खरीद सकते हो। Every single thing will be provided to you in this course. And in case you are preparing for a some particular state, आप एक ही स्टेट की तैयारी कर रहे हो, then you can buy the, uh, that particular state syllabus only in 10,499 by applying the discount code DEV Dev. आपको बस StudyIQ की वेबसाइट पे जाना है, वेबसाइट पे जाके आपको judiciary महापैक कोर्स को सर्च करना है और वहां पे डिस्काउंट कोड यूज कर लेना है इसको बाय करने के लिए। And you can start your judiciary preparation from today onwards. अपने जज बनने का सपने को पूरा करें एंड ये कोर्स खरीदें, कोड यूज करें DEV Dev. I will see you in the next class. Thank you so much.